कोई बात नहीं, मैं कर लूँगा। कोई बात नहीं यार, हो जाता है। कोई बात नहीं, पैसे कल दे देना। कोई बात नहीं, अब तुम जा सकते हो। कोई बात नहीं, जल्दी english सीख जाओगे। दोस्तों, इस तरह के जो sentence हैं हम डेली यूज में बोलते रहते हैं और सुनते रहते हैं। तो दोस्तों, आज हम जिस structure की बात कर रहे हैं, आज हम जो structure सीखने जा रहे हैं वह है कोई बात नहीं। इसे english में क्या बोलते हैं? english में इसे बहुत सारी तरीके से बोलते हैं। english में इसे कैसे बोलते हैं? नेवर माइंड, कोई बात नहीं, नेवर माइंड। No Problem, कोई बात नहीं, No Problem. नो इशू, कोई बात नहीं, नो इशू, कोई बात नहीं, नो मैटर। तो इसे हम english में चार तरह से बोल सकते हैं। हिंदी में एक तरह से और english में चार तरह से बोल सकते हैं। हर कोई अपने अपने हिसाब से अलग-अलग तरह से बोलता है। तो दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक करिए, जो लोग नए हैं वह हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आज हम जो structure सीखने वाले हैं वो structure है कोई बात नहीं। english में never mind, no problem, no issue, no matter. तो दोस्तों, इसका रूल हम आपको बताते हैं कि english में इसे कैसे यूज किया जाता है। तो सबसे पहले हमारा structure ही लगेगा कोई बात नहीं या फिर never mind, no problem, no issue, no matter. इसके बाद में sentence लगेगा और sentence हमेशा टेंस के हिसाब से ही लगेगा। कोई बात नहीं, मैं कर लूँगा। कोई बात नहीं, मैं कर लूँगा। No issue I will, no issue I will, पहला हो गया। अब हम इसके बाद लगाते हैं no problem, no problem I will, never mind I will, never mind I will, last में no matter I will, no matter I will. तो english में एक sentence है कोई बात नहीं मैं कर लूँगा, तो हम इसे english में कैसे बोलेंगे? No issue I will. No issue की जगह हम No Problem, नेवर माइंड और नो मैटर भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों, इसे और अच्छे से समझने के लिए हम आपको कुछ एग्जाम्पल बता रहे हैं, कुछ sentence बता रहे हैं। तो आइए देखते हैं। कोई बात नहीं, तुम जा सकते हो। No problem, you can go. हमें किसी ने प्रॉब्लम बताया तो हमने उसे बोल दिया No Problem, कोई बात नहीं, तुम जा सकते हो। नो इशू, तुम जा सकते हो। No issue, you can go.
No matter you can go. Never mind you can go. तो हम इसे चार तरह से बोल सकते हैं। नेक्स्ट sentence, कोई बात नहीं अगली बार भाग्य साथ देगा। कोई बात नहीं अगली बार भाग्य साथ देगा। Never mind next time luck will favour. Never mind next time luck will favour. Next sentence, कोई बात नहीं हम अगली बार ज़रूर जीतेंगे। कोई बात नहीं हम अगली बार ज़रूर जीतेंगे। No matter we will definitely win next time. No problem we will definitely win next time. No matter we will definitely win next time. No issue we will definitely win next time. तो हम इस तरह से हम अलग-अलग structure लगा करके इसे बोल सकते हैं। नेक्स्ट sentence देखते हैं, कोई बात नहीं अब तुम जा सकते हो। No problem you can go now. No problem you can go now. कोई बात नहीं अब तुम जा सकते हो। कोई बात नहीं यार हो जाएगा। कोई बात नहीं यार हो जाएगा। Never mind dude. Never mind dude. कोई बात नहीं कभी कभी गलती हो जाती है। No problem sometimes mistakes happen. No issue sometime mistakes happen. No matter sometimes mistake happens. Never mind sometimes mistakes happen. कोई बात नहीं जल्दी english सीख जाओगे। कोई बात नहीं जल्दी english सीख जाओगे। No problem you will learn English soon. No matter you will learn English soon. Never mind you will learn English soon. No issue you will learn English soon. कोई बात नहीं तुम एक दिन english बोलोगे। No problem you will speak English one day. No issue you will speak English one day. कोई बात नहीं हम तुम्हें english सिखाएंगे। No problem we will teach you English. No issue we will teach you English. No problem we will teach you English. तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि अब आपको ये जो आज हमने structure की बात की वो structure आपको समझ में आ गया होगा। तो प्रैक्टिस के लिए हम आपको एक sentence दे रहे हैं। इस sentence का आपको english में ट्रांसलेट करके हमें कमेंट्स बॉक्स पर बताना है। कोई बात नहीं पैसे कल दे देना। कोई बात नहीं पैसे कल दे देना। तो दोस्तों इस sentence का आपको ट्रांसलेट करके हमें कमेंट्स बॉक्स पर बताना है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। तो अगले वीडियो में मिलते हैं एक नए structure के साथ। तब तक के लिए अलविदा। अपना ध्यान रखिए और keep learning, keep learning, keep learning. Thank you, धन्यवाद।